वैसे दोस्तों गुफा में तो काफी डर लग रहा है वैसे कुछ है नहीं और ये है दोस्तों गुफा गुफा में बहुत थोड़ असा ही पानी है जो जमीन के नीचे में है और कुछ चमकती हुई चीजे है नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको छ यहां दुफा दुस्तो काफी प्राचीन है और पौराणिक इस्थल है इसके जो प्राचीन है वह त्रेता युक से जुड़ा हुआ है और इस गुफा में काफी सारी ऐसी चीजे है जो आप नहीं देखना चाहेंगे इस गुफा को दुस्तो कहा जाता है मुनी चुवा या फिर गुप्त गंगा यह दुस्तो सारंगर बिलाई गड़ जीले में आता है यहां मुनी चुवा मुनी सागर नाम से एक बहुत ही खुबसूरत और रहस्स समय प्राचीन इस्थल है इसकी प्राचीनतम को लेकर दुस्तो काफी सवाल उटते हैं क्या सच में पौराणे किस्थल है या तृता युक से इसके तार जुड़े हुए है एक और जगा मानना है दुस्तो इसका पानी काफी पवित्र है और काफी लावदायक ऐसा कहा जाता है साथ यह समाना जाताा है कि इसी गुफ़ा से होकर आप महान अदी भी जा सकते हैं यहसे अगर कुछ भी चड़हाया जाए तो वह इस गुफा में निकलता है इन अगलों के बातों के बारे मद दोस्तो आच किस वडि़िव говорить वीडियो में जाने है यहां बोल थे के महानदी से उका शुरूज था यह महावय अच्छा थे वहाँ जब को भी कभू कभाल वहाँ जो फूलूल और नितियुती मन बहग रहा थे इसे बता थे जय जहार दोस्तों कैसे आप लोग मैं हूँ किशन और आप देख रहे हो सेजी टूरिजम विद किशन दोस्ता आज मैं आपके लिए फिरिकने वीडियो लेकर आ गया हूँ इस वीडियों दोस्तों मैं आपको छत्ते दर के एक और रहस समय अनोखी पराणिक जगह पर लेकर आया हूँ इसकी पीछे बहुत सारी कहानिया छीपी होई है काफी सारा रहस सी जगह से जुड़ा हुआ है प्राचीन काल से भी अभी से भी तो वो सब आज इसके वीडियों में जानेंगे आज दुस्तों मैं आपको लेकर आया हूँ मुनी चुवा दुस्तों बिलाईगण सारंगण जीले का एक परेटन इस्थल है बहुत ही फिमस परेटन इस्थल है काफी सारे लोग यहाँ आते है जब बरसाद का मौसम होता है ठंडी का मौसम होता है यहां का महाल ही बड़ा अलग होता है काफी गर्मी है लेकिन जो सुरंग है वो अभी इसी समय जो है वो खाली होती है कि बागी बरसात के समय में पूरी भर रहती है तो उससे जुड़ा रहस से जानने के लिए मुझे गर्मी की दिन में आना पड़ा आपको पूरा इजहा को बारे में जानकारी साथ ही यहां भी जानेंगे कि इसकी पीछे चीपा हुआ कहानी क्या है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना साथ नोटिफिकेशन बल दाबाना मत भूलना इस वीडियो को लाइक और शियर जरूर करना क्योंकि मैं से विडियो के लिए लेगा राते रहता हूं चलिए वीडियो के आया हूं यह दोस्तो सारंगड बिलाइजगर जीले में स्थित है इसकी दूरी सारंगड से एंठावान बलदबदबर से 84 और महासमन से 107 किलोमेटर और बिलाइगर से लगभक 1012 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित है तो दोस्तो यह जो आप रोड देख सकते हो यह जाता ह है बिलाइगर की और और यह रास्ता मुझे नहीं पता जाता है मैं आपको बता दूंगा यह जो है देख सकते हैं यहां पास लिखा है मुनी चुआ या फिर गुप तगंगा पहुंच मार्क 2 किलोमेटर वहां पास भी बोर्ड लगा हुआ है सोजन राजमहल बिलाइगर प सबसे पहले हम जान लेते हैं किना मुझा माना जाता है कि हाएक मूशक देता रहता था जिसके कारण मुझे फ़रों करते हैं वह त्रितायुक से जुड़ी हुई है और उसका संबन्ध रावण और राम से है वह कहानी दोस्तों आगे वीडियो में जानेंगे कैसे रावण यहां आया था और प्राचिन समय में इसे हटकेश्वरवन कहा जाता था तो दोस्तों कहानी कुछ इस प्रकार है माना जाता ह है कि तरितायुक की समय जब राम और रावण के संगर्ष रहा था तब रावण इस जखह पर घुमने के लिए आया था उस समय इस जहा को 36 गड़ के सारंग गड़ नहीं कहा जाता था उस समय इस जहा को हटकेश्वरवन कहा जाता था जो की पूरा उडिसा तक पैला हुआ तो ऐसा माना जाता है दोस्तों कि यहां इस वन में हटकेश्वर उन्हें उडंग रिशी रहा करते थे जिनकी पूत्री थी माली जिस पर रावण मोहती हो गए थे और उनका हाथ पकड़ लिया जिसके बाद माली गर्भवती हो गई और अवांचनी कारणों से वह नदी में जाने लगा ऐसा मानते है दोस्तों उसने कठोर तपस्या करके शंकर और ब्रह्मा को प्रसंद कर दिया और वरदान मांगा अमर होने का चुकि उस पर रावण का अंस्ता इसलिए वहां अमर नहीं हो पाया और वहां उड़दंग मचाने लगा इसकी उड़दंग को देखते इसी मुनी चुआया फिर मुनी कुआय स्थान से और उसी के गर्भगरी में वहां वापस चला गया इस बिल से होते हुए है वह दूसरी और भागना चाहा लेकिन दूसरी और उड़िसा के निशिंग नात्मंदित था जोकि अलग भगवान का अवतार था तो वहां से भी न नाम पड़ा है तो यह है रास्ता दोस्तों और यह है कुंड है और यहां पास एक पेड़ है बीचों बीच में है रास्ते के चलिए कुंड की तरह आपको लिका चलता हूं यह ऐसी बनाया हुआ है हो सके तो प्राचीन समय भी रहा होगा उतरने के लिए पुंड तो चमतकारी है ऐसा बोलते हैं पानी उसका काफी चमतकारी है ऐसा बोलते है एक्चुल में मालूम नहीं है अब वो तो जाकी पता चलेगा यहां तक देख सकते हैं यहां बस गंगा मैया के स्थान में लिखा कुछ हो और यह है दोस्तों गुफा गुफा में बहुत थोड़ा सा ही पानी है जो जमीन के नीचे में है और कुछ चमकती हुए चीजें पता नहीं क्या है भाई कचरा यहां तक आ गया है जो कि में को विल्कुल भी पसंद नहीं है लेकिन यह क्या चमक रहा है इसको देख पानी को काफ़ी अमरित मना जाता है और इस पानी से जो चरमरोगी वह स्तमाल भी औरते हैं साथ ही कई लोगनी को लि conspiracy अधर नहां कुछ भी आप बहाए फूल बतिनार्य तो आहां आ आ जाता है बहते हुँए इसा कहा जाता है गर्मी की दिन में दोस्तों जब इस गुफवा इस गुप तगंगा या फिर मुनी चुवा मुनी कुवा में पानी नहीं होता है तब गुफवा के अंदर भी जाया जा सकता है गुफवा के अंदर मैंने जाके देखा ज्यादा दूर तो नहीं जा पाया लेकिन नीचे में हलका सा कीचड़ा और पानी था और काफ जो है बहुत संभा हो पाता है पहाडी के एरियम दोस्तों आपको ये छोटा सा काली मंदिर भी देखने को मिलेगा यहां पास काफी सारे त्रिशूल वगरा लगा के रखें और इस पत्थर पे एक अजीब सी आकरिती भी आपको नजर आ रही होगी यह यह में को काफी वापर तीन दिवसी मिला भी लगता है जिसमें यहां काफी सारे श्रधालू दर्शन करने के लिए आते हैं अब दोस्तों यहां से जोड़ी होई कहानी जो भी हो चाहे वह पाराणिक कहानी जो मैं आपको बताई वह हो या फिर लोगों द्वारे यहां जो माना जाता है कि म पराण से संबन्ध है तो मन कुछ अगर जानात हो तोला बताओ अभी बताय के साथ तो वहां हर साल कातिक पुने माव मेला हो थे बहुंच आजमी आवा गवान हो तुम्हर कहें को मताविक वहां पहले कोई मूनी रहत रहे तपस्या करें उस जागर भी बैठें अचा वह जो एक कुंड भी हुए जहां पानी रथे हो मा उखरवरें कुछ बताओ है इसे सुने लब मिले है के वहां बहुत दूर-दूर से आथे पानी लब पीए बर लेके भी जाते चमतकारी भी मानते हो पानी लब तो किस प्रकार से मतलब बताओ उखरवरें थोड़ा से पानी के कुछ खास मतलब उखर लाब दाया खेगे नहीं है बिल्कुल अब कहां भी हमन जटक जाना है तो खाना चीए नहीं नहीं सुख है कभू नहीं सुख है पानी तो कम अगेर है अधर में तो कीचर कीचर टाइप के रही संखर है नहीं नहीं वह घुसान तेकर अथ्रोब छोटे हैं बाकी वह दी तो बहुत चाड़ा है अच्छा वह गुफा जो है वहीं खतम हो जाते कहीं जाते भी वहां तो वहां तक पहुंचे नहीं अभी तक समय अच्छा गर्मी स अधर बहुत लंबा अधर कोई एक तो अधर तो आपको यहां बिलाईगड सारंगड जीले का मूनी चुआ यहां अनुखार रहस्यमाइस्थान कैसा लगा वैसे तो बरसात में इसकी खुबसूरती अलग ही रहती होगी अभी सिर्फ में यहां का रहस्यमाइस्थान के लिए आया था आप लोग को कैसा अलगा यह रहस्यमाइस्थान कर मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा इंट्रेस्टिंग ऐसी वीडियो दिखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट करना मत भूलना अगर आपके आसपास कोई ऐसी जगह है तो मुझे कमेंट करें जरूर बताइए फिलहाल वीडियो में इतना ही फिर में लिंगी से नए वीडियो में तब तक के लिए बाई